नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Tata Steel Ltd। ये स्टॉक 167 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में ट्यूसडे को इसने 0.90% का डाउन मूव दिया था। मार्केट कैप हो गया 2,08,512 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 33.20% है। बुक वैल्यू 73.70 है। डिविडेंड यील्ड 2.16% है। फेस वैल्यू 1 है। अभी के लिए स्टॉक 50 एंड 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है। पी रेशियो की बात करें तो मीडियन से थोड़ी सी ऊपर है 5 इयर्स के टाइम स्पेन पे, 1 मंथ पे भी थोड़ी सी ऊपर है, 6 मंथ पे बिल्कुल छोटू सी ऊपर है एंड 1 ईयर पे भी छोटू सी ऊपर है, बट थोड़ा सा कॉन्शियस होकर ज़रूर चले। सेल्स एंड मार्जिन में देखिए ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन हमारा, अ, sixty nine point zero, sorry, fifty nine point zero six पे, अ, सस्टेन किया है एंड, अ, थोड़ा सा रिकवर हुआ था। Sales quarter on quarter decrease हुई थी। अभी के लिए आ गए हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए सबसे पहले तो क्योंकि न्यू मंथ स्टार्ट हो चुका है तो इसके pivot resistance and support change हो चुके हैं। तो अभी के लिए स्टॉक ये पिवट से ऊपर सस्टेन किया हुआ है एंड ये जो इसकी रेजिस्टेंस है इसकी हमने जो लास्ट टाइम एनालिसिस करी थी उसमें भी हमने बात करी थी कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इसको ब्रेक करने के लिए थोड़ी सी मशक्क़त यहाँ पे ज़रूर करनी पड़ सकती है। यहाँ पे देखिए, अ, अप्रैल में इसको ब्रेक करने की कोशिश की गई थी, फिर अप्रैल के, अ, अप्रैल के लास्ट वीक एंड मई के फर्स्ट वीक में, अ, एंड यहाँ पे kind of second week third week तक ये स्ट्रगल चला था। तो बेसिकली अप्रैल, अ, अप्रैल सेकेंड वीक से लेके, अ, मई फर्स्ट वीक, मई थर्ड वीक तक ये स्ट्रगल चला है। तो काफ़ी टाइम तक ये स्टॉक यहीं पे ट्रेड करता रहा था, अप एंड डाउन थोड़ा सा स्विंग का मौका इसने ज़रूर दिया था। उसके बाद इसने ब्रेक किया और फिर उस रेजिस्टेंस के नीचे आ गया था। उसके बाद चलो बड़े आराम से निकल गया। तो ये रेजिस्टेंस बेसिकली इन शॉर्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे भी इसको हिकअप मिला था, रेजिस्टेंस नहीं ब्रेक हुई। यहाँ पे भी मिला था फर्स्ट अगस्त को, ये ब्रेक नहीं हुई थी। तो ये कुछ ऑब्वियस ही था कि थोड़ा सा ये यहाँ पे हिकअप ले गया। एंड सेकेंडली ये, अ, जो आरएसआई थी वो भी कुछ उसी पॉइंट के आसपास थी जहाँ से ये रिवर्सल लेती है। तो यहाँ पे छोटू सा रिवर्सल इसको ज़रूर मिला है एंड मुझे लगता है कि आरएसआई सेटल होके हो सकता है कि, सॉरी आरएसआई नहीं, प्राइस सेटल होके थोड़ा सा हो सकता है, थोड़ा सा संभल के चले, हो सकता है कि ये पिवट के आसपास 162 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखे। हालांकि अभी सपोर्ट बना चुका है 167 को ये, बट स्टिल थोड़ा सा संभल के ज़रूर चले। अभी जो इसने क्लोजिंग दी है 167.03 पे दी है एंड इसको ब्रीच ये ज़रूर कर चुका था, अ, ट्यूसडे को। अ, वॉल्यूम जो रहा था वो हालांकि कम रहा था, अ, मंडे को 92.38 मिलियन का था एंड ट्यूसडे को 50.76 मिलियन का था। हालांकि कम रहा था वॉल्यूम एंड आपको पता है कि निफ्टी भी थोड़ा सा, अ, फ्लक्चुएशन में ही थी एंड, अ, मार्केट थोड़ा सा, क्योंकि काफ़ी दिनों से काफ़ी ज़्यादा, अ, मार्केट ने अच्छे मूव्स दिए हैं तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग एंड एवरीथिंग वो तो जायज़ भी है। तो अभी के लिए जो हमारे ये जो हम टारगेट लेके चले हैं ये मंथ एंड के हैं एंड इनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो 10.17% के मूव की उम्मीद लेके चली हूँ, थोड़ा सा इसको कर लेते हैं करेक्ट हम। तो यहाँ तक के लेके चले 184.63 के मूव की उम्मीद लेके चले हैं हम। अभी के लिए इसकी रेजिस्टेंस टू है इस मंथ के लिए, तो let's see इस मंथ के एंड तक की हम यही लेके चलेंगे अभी के लिए। इसका प्राइस बैंड तो काफ़ी अच्छा है। एक बार बीएसई पे चलते हैं इसकी। तो बीएसई पे देखिए प्राइस बैंड नो बैंड है तो ट्वेंटी परसेंट लेके चलेंगे। एंड न्यूज़ थर्टियथ को आई थी, उसके बाद कोई और न्यूज़ नहीं आई है। तो अभी के लिए जो डिलीवरी परसेंटेज गया twenty three point five seven percent गया, तो डिलीवरी परसेंटेज काफ़ी पुअर गया है। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैं ये बोलूँगी स्टॉप लॉस अपने ज़रूर साथ लेके चलें। एक बार वीकली चार्ट पे हम चलते हैं। यहाँ पे वीकली चार्ट पे देखिए लास्ट जो वीक था उसमें इसने साढ़े नौ परसेंट के आसपास के मूव दिए हैं और आरएसआई जो है हमारी fifty seven point three seven पे है एंड आरएसआई थोड़ा सा क्रॉल कर रही है यहाँ पे। अभी के लिए ये ज़रूर है कि स्टॉक सेलर्स का दबाव ज़रूर बन रहा है, यहाँ पे स्पिनिंग टॉप बनाता हुआ दिखाई दिया है। दो ही दिन हुए अभी, आज की तो छुट्टी थी, कल और परसों का फिर दो दिन है, तो let's see ये कैंडल अभी फुली फॉर्म नहीं है, let's see क्या बन के निकलता है। आरएसआई यहाँ की वीकली अगर 60 के ऊपर सस्टेन कर जाती है तो काफ़ी अच्छा रहेगा, let's see क्या होता है। तो अभी के लिए बेसिकली हेडरूम काफ़ी है इसमें। एक बार इसके चेक करते हैं हम कि ये बोलिंजर बैंड में कहाँ तक है। तो ये twenty day simple moving average से तो ऑफकोर्स ऊपर है, ये एक काफ़ी अच्छी बात है। एंड uh, अभी के लिए बोलिंजर बैंड को भी इसने ब्रेक किया है, चैनल को भी अपने ब्रेक किया है, तो मुझे लगता है थोड़ा सा ये हो सकता है सेटल करे। अभी के लिए देखते हैं इसने कितने के मूव दिए। तो यहाँ से इसने स्टार्ट किया, इसने लगभग फोर्टीन परसेंट के आसपास के मूव दिए। यहाँ पे देखते हैं कि जब ये निकलता है तो कितने के मूव दिए, तो थर्टीन फोर्टीन परसेंट के ही इसने यहाँ पे मूव दिए हैं। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा रेस्ट करने के मूड में है। यहाँ पे भी कुछ ऐसा सा ही माहौल देखने को मिला है। तो यहाँ पे देखिए नाइन टेन, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा ही रेस्ट करने के माहौल में हो सकता है, तो उस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रख के ज़रूर चलें। फ्रेश एंट्री की बात करें तो मैं यहाँ पे होती तो मैं यहाँ पे एंट्री नहीं बनाती अभी। एक तो मार्केट में थोड़ी सी फ्लक्चुएशन है, दूसरा यहाँ पे अभी हमने पैटर्न एनालाइज किया तो उस पैटर्न के अकॉर्डिंग ये जहाँ तक के मूव लेता है ले लिए है इसने, फिर ये थोड़ा सा रेस्ट करेगा। ये भी हो सकता है इसका सपोर्ट ये तो बन रहा है, पिवट तो इसका है ही है one sixty, just a second, one sixty two point one one के आसपास का है, तो वो तो है ही है। उसके साथ साथ हो सकता है कि यहाँ पे भी थोड़ा सा अगर करेक्ट हो, यहाँ पे क्रॉल ज़रूर ये कर सकता है और यहाँ का सपोर्ट मुझे लगता है बनता हुआ नजर आएगा 164.23 का, तो ये भी एक सपोर्ट बनता हुआ नजर आ रहा है, तो इसको भी ध्यान में लेके चले। बाकी स्टॉप लॉस तो आपका अपने एपेटाइट के अकॉर्डिंग ही होता है। ये जो है मंथ के एंड के टारगेट है, उसको अचीव करने के लिए हमें लगभग 11% के मूव की ज़रूरत है। तो ये मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। रेस्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।